चलि कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं सब भी आप लोग घर में होंगे आप लोग को सब को घर में राना है क्योंकि हमारे पास एक ऐसा भ्यानक इस्तिति आ चुका है एक हमारी इतना बड़ा होस चुका है कि सायद ऐसा ही कभी दुनिया में पहले हुआ होगा इससे लगबग 194 देश परवावित हैं एक चीन के बौान से निकलने वाला जो यह बिमारी बायरस आया पूरे बिस्व को एकदम बदहाल कर दिया इसका इस्तिति खराब कर दिया है औ आता नहीं हमारा इंडिया का भी क्या हाल होगा तो हम आपसे घुजार לפ हमशनि करते हैं प्लीज आप लोग अपने जो भी सरकार आपके देश के प्रधानमंत्रि जो भी बाद को कर रहे हैं आपके जोभी गार्जिय कर आपकि उस सभी का सपोर्ट किये उने सभी के बात को म पता नहीं हमको कितना दिन ऐसे घर में रह जाना पड़ेगा, अगर अभी हम कुछ दिन घर में रह लेते हैं, तो हमको साइद अच्छे दिन जल्दी दिखाई दे, लेकिन थोड़ा सा आपके भूली के वज़ा से पता नहीं, फिर कितने दिन घर में रहना पड़ जाएगा, और ओं मजबूरी हो जाएगा घर में रहना, तो बिल्कुल आप लोग सपोर्ट कीजिए, हम चाहते हैं, आप लोग सपोर्ट करें, और हम भी आपसे हाँ जोड़कर बिंती करते हैं, प्लीज मेरे बातों को माने, अपने सरकार की बातों को माने, उनके द्वारा दिये गए जो भी सुचना है, उसको आप अपने घर में, अपने परिवार में सभी को बताएं, सभी को फॉलो करवाएं, और आप खुद भी फॉलो करें, कुछ दिन घर में रहने में क्या जाता है, क्या दिकत है, आप थोड़ा सा सोच कर देखिए, कि जो जेल में कैदी हैं, वो कैसे एक साल दो सल तिन सल कैसे रहते होंगे आपको तो दस दिन बारा दिन घर में रहने को बोला जा रहा है तुव इतना दिन आप estratी से कार सकते परिबारे के साथ खेल कुछ सकते हैं और अब अब तो हम भी आपके साथ जुड़ने को तयार हैं तो आप हमारे साथ जुड़े तो इस सुचना उनके लिए है जो इसमा टेल्द का एक्जाम दे चुके हैं चाहे हो बिहार वोड़ से हो सीबियसी हो वह भायों के लिए बहुत ही एक खास सुचना है क्योंकि हम लोग को लगता है कि अब थोड़ा सा हम लोग का समय बेकार का हो रहा है इसलिए घर पर हम लोग पढ़ाई भी कर सकेंगे तो 11 का नया बैच हम लोग सुरू करने जा रहे हैं जो आज से शुरू हो रहा है तो आज से 11 का नया बैच तो सबसे पहले आप लोग का वेलकम है बेलकम टू माई परवीन केमेश्टी इस चैनल से आप लोग जल्दी जल्दी जूड़ जाएए और आपको कुछ नहीं करना है इस पे जो आपको चैनल के नीचे सब्सक्राइब का बटन दीख रहा होगा नाम के सामने जो माई परवीन केमेश्टी लिखा हुआ उसके सामने स सब्सक्राइब हो आप लोग सभी जाने के बताने की जरूत नहीं कि कहां पर बटम होता है आप लोग इसे सब्सक्राइब करने से क्या होगा जो भी अपडेट वेडियो रहेंगे आपको तक जरूर पहुंचाएंगे और उससे भी अगर आप लोग ज़्यादा से आप लाना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है आपको एक वाट्सव का नंबर मिल रहा होगा या दिख रहा होगा या भी दिखा रहें 7277262239 इस नंबर पर अगर आप 11 लीकर सेंड कर दीजे और अगर 12 लीकर सेंड कर दीजे इससे आपको काफी तरह के नोट्स जो पीडिय वीडियो अप्लोड होंगे वीडियो का लिंक आपके पास डायरेक्ट आपके मोवाइल में चला जाएगा तो आप इस पर जरूर मेसेज करें या 11 है तो 11 लिके 12 है तो 12 लिके और इस नंबर वाट्सव नंबर पर सेंड कर दें कोई कॉल नहीं करें कॉल इस पर नहीं लगे अपलाइं जब हम लोग मिलेंगे तब आप लोग चाहेंगे कि आप हमसे पढ़ें अगर हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम आपको इनफॉर्म कर देते हैं हम बिहार के जहानाबाद जिले क्योंकि हमारे जो भी भाई जहां तहां से देख रहें तो वो सभी तो हमारे पास नहीं आ सकते हैं लेकिन जो आपको जहानाबाद पढ़ने का अगर आने का मन हो तो आप परवीन केमेश्टी में एक बार जरूर आया और हम लोग तो ऐसे तो मिलते ही रहेंगे इसके बाद 277262239 और वी इंफॉर्मेशन अगर आप बाट्सप नंबर से जूड़ सकते हैं जूड़ जाएंगे तो आपको और वी इंफॉर्मेशन इस नंबर के थ्रू मिलते रहेगा तो चलो अब हम लोग ज्यादा बात नहीं करते हैं सबसे पहले हम लोग आज 11 का क्लास शुरू हो और आपको कैसे पता चलेगा कि कौन से दिन का वीडियो है तो आपको डेली वीडियो तो मिलते ही रहेंगे उससे भी सबसे अच्छा जो आपको थमनेल मिलेगा जो वीडियो के पहले में पेज मिलेगा उस पेज पर आपको देखिएगा कि नीचे थोड़ा सा कोना में एक बड़ासा एक, दो, तीन, चार आपको लिखा हुआ दिख़्ाई देगा जो day करके लिखा हूआ, पहले day, उसके बाद नमबर दिया हो रहेगा कि कौन से day का है, पहले दीन का है, दूसरे दीन का आस् तीसरे दीन का है, आप उससे पता कर सकते ही कौण का video है या तो आप class के board से पाम क्लास से मेरे साथhta चूढ पाई तक हम उनको एक हम चुछा पाईएगा । चला वाभू आज हम लोग सुरू कर रहे हैं तो बताना चाहते हैं कि आप लोग सभी हो गए तो आया नहीं है लेकिन हम जानते हैं कि आप सभी पास है और आप को एडवांस में बधाई भी देते हैं आपको बहुत- इपका result सफलता पुर्वक सही आएगा जो भी भाई माल लेते हैं कि किसी बज़ा से असफल हो जाए हम तो ऐसा मानते नहीं कि जो हमारे वीडियो को देख रहे हूं वह असफल होगे नेकिज पाइसी माल संघर्स और जित एक दूसरे का सार्थक होता है तो दुनि काम कि या उगाते हैं कि हम तो first time में सफल कर गए हैं जो आगे जाकर थोड़ा सा normal हो जाते हैं लेकिन जो ब्यक्ति और सफल होने के बाद सफल होता है उसको काफी कुछ सिखने काओं का मौका मिलता है और वो ब्यक्ति उस ब्यक्ति के तुलना में काफी अग्रसर होता है और काफी अच्छा करता है तो हम उमीद करते हैं आप लोग सभी सफल हो जाए लेकिन कोई भाई भान हमारे किसी बजा से सफल हो जाते हैं तो उनसे हम एक बिंदी करते हैं आप हार नहीं मानें आप और अच्छे ढंक से मेहनत करें ताकि आपका next time बिहार टॉप हो अच्छे जगह पे नाम हो तो जल्दी जल्दी जुड़िए और इसको जल्दी से 10,000 में बदलिए जल्दी से एक लाक में बदलिए क्योंकि हम लोग को हमेशा साथ रहना है हम वैसे ही काम करेंगे जैसे क्लास में करते हैं पूर्ण ता आपको लेक्चर मिलने वाला है आपको क्या करना है हमारे सब सकते हैं और यह वीडियो 45 मिनट से 60 मिनट का रहेगा 45 मिनट से 60 मिनट कभी कभी किसी बजा से वीडियो 30 मिनट का हो सकता है लेकिन हमेशा आपको सभी वीडियो 45 मिनट से 60 मिनट के अगर आप पड़ना चाहते तो आपको तो हमारे साथ जुड़ना होगा पूरा का पूरा वीडियो आपको देखना होगा तो चलो बाबू हम लोग बात करते हैं कि आप 10th पास हो गए 10th का रिजल्ट भी आ गया उसके बाद आप क्या करना चाहते हैं तो करने का आपका तीन च होते हैं जोड़ जड़ा ध्यान से देख लिए और एरिया होते हैं या तो आप साइन्स से काम कर सकते हैं या तो आप से काम कर सकते हैं आपके पास तीन तरह के चांस हैं जब आप लोग 10 पास कर गए 12 में इंटर कर रहे हैं तो आपको तीन तरह के चांस हैं किसमें जाना चाह हिंदी की बात करें तो बिज्ञान में पर्वेस किसमें पर्वेस कर रहे हैं तो कला में पर्वेस कर रहे हैं अब आपको तीनों में काम अलग-अलग हैं आपको काम करना आइए सित इसमें कुछ और पढ़ने होंगे अँगे आपको करना आइए तो आपको कुछ और पढ़ने होंगे अब बात कहते हैं अगर आप do data इंजिनियर पुंड नियर हैं सब के दिल में ऐसा ख्षाइस आता है कि Dr इंजिनियर होगा हम आरे दिल barely बनाना होगा हमको सबसे पहले एक राव्ट करने के लिए टार्गेट करना होगा क्यों को चीज प्राप्त करना है यहां हम चल गए तो कभी भी आप नोल सकते हैं नहीं पो शकते यानी विस worn high आगर आपको डॉक्टर बना तो डॉक्कर के एरिया में आप जाएंगा différentes ऐसा कभी संभब नहीं है तो सबसे पहले आपको एक लच्छ बनाना है उस लच्छ के दार पर काम पर आ общ को मौसा मौसी फूपा फूपी के कहने पर नहीं करना है कि आइसे करने से आपको काम नहीं चलने वाला है क्योंकि पढ़ना उनको नहीं है पढ़ना आपको मेहनत आपको करना है जब अपको नहीं किजेगा आप कुछ भी कर लिजे पास नहीं होईएगा एक और चीज यहां पर दो को लोग टप्ट बांते हैं ऐसा हमको समझने में है दो लोगों से सुनने में आया और बात करने में है कि जो आएस है ना और जो आइकॉम है ना इसको बहुत लोग भार समझते ह हाड है और जो यह आए है ना इसको कदे की चाटनी इसको तो घरे राके पढ़ लेंगे हमको बहुत सारे स्टुडेंट से आसा सुनने को मिला है कि सर हमको पापा कह रहा है ना हमको मौसा कह रहा है ना कि आईये कर लो आगहरे बैटके पढ़ लेना आप एक बात बताईए आईये जिसको हम लोग कहते हैं कि आर्स अब आर्स आप घरे बैटकर पढ़ सकते हैं आप इसके पहले आप टेंध क्लास को होंगे तो आपको पढ़ना होगा इतिहास भगोल नागरिक सास्त्र और भी क्या-क्या पढ़ना था तो उसमें से आपको हिस्ट्री में क्ये है कि हमारे भारत का अर्थ विवस्था क्या है हमारे भारत का अर्थ विवस्था के धार पर क्या-क्या काम होते हैं हमारे संभिधान में क्या है संभिधान का अंतरगत क्या-क्या पढ़ने है संभिधान कैसा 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 कानून बना है कैसा कैसा नियाम बना है जैसे आपको प पढ़ने के बाद दुनिया का सबसे hard competitive exam जिसको हम लोग कहते हैं IS और IPS जिसको करने के बाद लोग DM और SP और कई बड़े बड़े पदादिकारी बनते हैं इसको करने के बाद बनते हैं जिसको आप घर में बैठकर पढ़ना चाहरे हैं कि घर में बैठकर हम पढ़नेंगे और ज होता है कि हमको ये करना है उचलते रहता है उसको खुद नहीं पता होता है अरे आप पता करो क्या है अप उसके बारे में देखो कि अच्छा हम को कौन-कौन से चांस मिलेंगे हमको किदर-किदर जाने का मौका मिलेगा ऐसा नहीं कि बस time pass करने के लिए इसी कर लिए है कभी भी आप अपने लच्छ के तरफ नहीं जा सकते हैं आपको एक लच्छ बनाना होगा जिस लच्छ की और ही जाना होगा अगर आप साइंस करते हैं तो साइंस करने के करना कला है यहांँ हम भी हम यह सारी लोगों से इस बाथ करने और बेलोजीर पढ़ने के बाद आफ़ और डॉक्टर क्या दुनिया का सबसे कमजॉर है डॉक्टर पनदा सब के बश्की बात है डॉक्टर पढ़ने डॉक्टर करना आसान है डॉक्टर का लेंच apologize को समझ में नहीं का जो भी पार्ट होता है जो भी उसका में सोता है जो भी आप खशूương आपको birlikte लार पिर आपपि डॉक्टर को सान कैसे कहा दें और असान वो लोग कहते जो इसके बारे में कभी जानती ही नहीं हम एक कहा देने से के हमको क्या करना आयसी करना कोई बड़ा बात नहीं है लेकिन आपको लच्ष बनाना होगा कि हमको क्या बनना डॉक्टर बनना इसके अधार पर ही काम करें और इसके बाद अगर आप आये करना चाहते हैं तो आये क्यों करना चाहते हैं इसके बाराभी सोच लीजी थोड़ा आई कॉन करना चाहते हैं यह आप यह कॉंटेंट बनना चाहते हैं किसी बैंक को चलाना चाहते हैं किसी बिजनस को चलाना चाहते हैं ताब एक करें अब यहां पर फै समार पाईएगा अर्थ विवस्ता को देख पाईएगा लेकिन अब बताते हैं अधी आप IAC कर रहे हैं तो अभी आप आर्स के तरफ जा सकते हैं यानि competitive level का exam देश सकते हैं अगर आप icon कर रहा है फिर भी आप general competition के तयारी कर सकते हैं general competition में आ सकते हैं लेकिन अगर आप IAC कर रहे हैं तो आप कभी भी इंजिनियर और डॉक्टर नहीं बन सकते हैं आप IAC कर लेते हैं फिर भी आप इसके लेवल के जो general competition होते हैं उसको आप pass कर सकते हैं उसको निकाल सकते हैं अच्छे पदादिकारी के post पर भी जा सकते हैं मेहनत करे तब ऐसे ही सिर्फ कर लेने से नहीं होता है मेहनत करना पड़ता है आप इधर भी जाए तो इधर भी जा सकते हैं यानि यहां पर फैदा है अब आपको यहां पर समझना है कि हमको तीस नमबर का प्रैक्टिकल मिलता है अच्छा बताओ तुम पढ़ने आया है कि नोटांकी करने या है महनत करने कि तिस नमबर मगनी मिले में तो बैठो रहो हुने घरे क Здесь को है पास कर आपका करणे खुद से तुम्हारा जरुवत क्या है इस दुनिया में कोई जरुवत ही नहीं है वैसे ब्यक्ति का कोई जरुवत ही नहीं जिसके पास कुछ अपना नहीं है तो वैसे ब्यक्ति बनकर नहीं रहिए इस दुनिया में आया है तो दुनिया में कुछ अच्छा नाम करके जाए अ आप दोनों में से करिएगा उसके बाद भी हमको से मिलिएगा चाहे तो आप बाइलोजी से लिजी लिजीएगा तोла हम से निया हो गया है च्रक्या सब्चलेक्ट में प्रसम हो गई तो आप थैसी सब्चलिक में पाज .... तो पास हैं पहले हिंदी ओर इंगलिष जो आपको मिलता था पचास नंना अवार सलर्क होगा था और डेरसम है अभी चीभिष तुड़नेंट के। जो हमारे लेवल का था वो हमारे जीला का टॉप किया हमारे स्कूल में टॉप किया वो टॉप कैसे किया आप से कहीं ज़्यादा मेहनत किया होगा टॉप क्यों करता है आपके बेंच पर ही वो वेट पेड़ता है उसको भी वही सर पढ़ाते है जो आपको पढ़ा है उसके बा आप इसलिए पढ़ रहे तो आप समझी कि जीवन का बियर्थ टाइम काली पास कर रहे हैं अपने जीवन को बियर्थ बना रहे हैं इससे आपको कोई भी फैदा होने वला नहीं है अगर आपको अभी ही लगता है कि हमको सबसे कोई मतलब नहीं है हमको प्राइशा है विए पर पढ़ाई के लोग है ऐसा नहीं कि पहाई पढ़े करी दुनिया में नाम किया सकता है आपको जिस छेतर में मल लगता हूँ उस छेतर में चले जाईए आप बहुत सारे ऐसे लोग देख रहे होंगे जो बिलकूल अनपढ़ है पढ़े लिके कम है फिर भी अज उनका दुनिया में नाम हो रहा है तो आप वैसे भी लोग बनना चाते है तो वैसे लोग का भी दुनिया में मान से मान है बसरते आपको उस लाइक काम करना होगा आपको जिस तरह का काम करने आता उस तरह का ही काम किजिए और आपके लिए एक काफी important है आपका जीवन आप जीवन में सब कुछ कर पाईएगा कब जब आपका जीवन साथ देगा और जीवन साथ देगा कब जब आप जीवन का साथ दीजेगा तब तो जीवन को गवाईए नहीं आपको एक जीवन मिला है इस दुनिया में एक नाम मिला है तो इस नाम को थोड़ा सा बढ़ा करके जाए इस नाम को थोड़ा सा उंचा करके जाए ताकि आपको इस दुनिया में फिर से मांसमान मिलते रहे आप रहे या नहीं रहे आपका दुनिया में नाम होते रहे आ बात को कैसे लिखा होगा यह बात कभी सोचा है आप जिस साइंकली पर चलते हैं उस सबसे पहले कौन बनाया होगा तो कैसे बनाया होगा आप जिस कार पर चल रहा है उसकार पर चलने के लिए आप सोचते होंगा और उसकार को किसी ने बनाया होगा तो कैसे बनाया होगा जिस एक गोल तयार करने में क्या है आपके लच्छ तयार करने में क्या है कि हमको इंटर में अच्छे नंबर से पास करना है हमको इंटर में टॉप करना है अच्छे नंबर से सिर्फ फश डिविजन नहीं लाना है हमको टॉप करना है क्योंकि जो भी टॉपर होते हैं वह भी आपक कुछ करता है तो बस आप भी मेहनत करते रहें और दुनिया में अच्छे जगा पे पहुंचे यह मेरा आप लोग के साथ सुब कामनाय है और हम लोग कल से नए क्लास के साथ नए टॉपिक के साथ बेसिक के साथ हम लोग का बेसिक कॉंसेप्ट जब तक किलियर नहीं होगा या हमारा कोई भी आपसे लाब मिलने वाला नहीं है लेकिन आपका कोई भी दोस्त साथ ही अगर साइंस से करना चाहता है और अगर आप उसको हमारे बारे में बता देते हैं तो हम आपका अवहारी रहेंगे इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद अब आपको बता दे जाने के लिए उसका नीव को मजबूत करना होता है नीव जो जमीन के नीचे जाता है जमीन को नीचे जितना ले जाएगा ना उतना ज्यादा ही उपर जाने के लिए मजबूत होगा यह बात को आप लोग मानिएगा ठीक है ना जितना आधिक नीचे हम डालेंगे उतना ही अधिक हम उचा तक ले आ सकते हैं यही होता है नीव जब नीव बर्यार होगा तो सीखर भी काफी मजबूत होगा तो भाई हमारा बेसिक कल से क्लास में चलेगा और आप लोग जुड़ जाइए 11 का क्लास सुरू हो गया आप घर पे बैठना नहीं है जो भी 12 वाले भाई है 12 क ले लिए उनको भी इंफॉर्म कर दें कि परवीन सर के साथ जुड़ो और परवीन सर आप लोग के साथ मेहनत करेंगे और आपको परवीन सर को अच्छे से मेहनत करके दिखाना है कि नहीं हम ऑनलेन के थूँभी अच्छे से पढ़ा सकते हैं हम इस काम को भी डेवलब कर सक लाया है कि में 96 नंबर 96 नंबर जो वीडियो के थूरू बता रहे हैं जो आप लाइन के नहीं ऑनलाइन पढ़कर लाये हैं तो उसके लिए हम आपको उनको बहुत धन्यवाद देते हैं उन्होंने हमको बताया कि सर उसका स्किन सौर्ट भी मेरे पास अगर किसी को देखना ह तो हम दिखा सकते हैं या उस भाई से बाद करवा सकते हैं उन्होंने अपने से कहा कि सर आपका वीडियो हमने देखा था आपके वीडियो से ही हमने सर 96 नंबर लाया सर अच्छा आएगा मेहनत बस करते रहना है मेहनत करते रहिए भाई तक तक आप लोग मेरे साथ रह highness को जानकारी नहीं ले ऊस सित यह समसे बात कर लें कि क्या करना चाहिए कि कौन हमको क्या बताता है आप सबीके दिमाग में एक ऐसा बात आता होगा न का आपको पकौड़ पाते होंगे कौन सही और कौन गलत है तो जरूर आप इस बात पर नोटिफाई कीजिए कि हमको कौन सही रास्ता दे रहा है कौन रास्ता गलत दे रहा है और उस बैक्ति से तो आप पुछे ही नहीं जिसको उसके बारे में खुद जानकारी नहीं है कभी भूल कर भी ऐसा काम नहीं किजेगा कि जो अभी 12 कभी पास ही नहीं किया है और हम उसको से जाकर पूछ रहें कि अच्छा भाया अच्छा दिदी हम आये सी करें कि आये करें कि आयकम करें जिसको खुद नहीं पता कि यह सिका होता है वह भी आपको कहेगा कि अच्छा तुम आये कर लो आये करेगा तो तुमको आपको काफी ठेस पहुचाएगा कि नहीं भाई तुमको से नहीं होगा जबकि तुम करना चाहते हो तुम करना चाहते हो तुम्हारा अंदर का जी गयासा घट जाएगा और तुम अपना जैसे-तैसे काम कर लेगा तो बाकी information हम लोग मिलते रहेंगे और जो नंबर दिया उस नंबर पर मेसेज जरूर किजिए और हम लोग कल से basic के साथ बिल्कुल साइंस चलेंगे क्योंकि अगर हमको IAC में आना है तो साइंस किसे कहते हैं साइंस कहा साया साइंस कितने तरह को ह्ते हमको क्या पढ़ना है सारे दियो ने class में तो क्लास पहांचान करना है तो को ना में आपको एक दो तीना लको क्लास में तो जब्याद कर सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों आप लोग के उमीद है कि आप लोग मेरे साथ मेहनत करेंगे और हम भी आपके साथ मेहनत करेंगे धन्यवाद